नमस्कार, मैं हूं प्रमोद मल्लिक और आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Bharatiya Janata Party के लोग महात्मा गांधी पर अपनी टिप्पणियों और अपने विचारों के लिए काफ़ी विवादों में रहे हैं। समय समय पर जो कुछ उन्होंने कहा है उसको लेकर काफ़ी चर्चा हुई है। ये बात अहम है। ये बात आज गांधी की 150वीं जयंती पर महत्वपूर्ण है। ये बात महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज अमेरिका से छपने वाले अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स में एक लेख लिखा है, जिस लेख में उन्होंने महात्मा गांधी के बारे में चर्चा की है और दक्षिण अफ्रीका से लेकर आज़ादी की लड़ाई तक में उनकी भूमिका की, उनके संघर्षों की चर्चा की है। बताया उसके बारे में क्या है इस लेख में। इस लेख में नरेंद्र मोदी ने लिखा है, उन्होंने तारीफ़ की है महात्मा गांधी की और कहा है कि दक्षिण अफ्रीका से लेकर स्वतंत्रता आंदोलन तक गांधी संघर्ष करते रहे और वो इस मामले में राष्ट्रवाद की चर्चा करते हैं और राष्ट्रवाद पर मोदी गांधी की बात करते हैं और कहते हैं कि गांधी के राष्ट्रवाद को समझ, समझते हुए, और वे कहते हैं, जिसे मैं कोट कर रहा हूँ, ये गांधी का विचार था कि भारतीय राष्ट्रवाद कभी संकीर्ण और भेदभाव करने वाला नहीं हो सकता, बल्कि वह मानवता के लिए काम करता है। नरेंद्र मोदी दांडी मार्च का भी जिक्र करते हैं और कहते हैं कि किस तरह नमक जैसी सामान्य चीज़ के आधार पर महात्मा गांधी ने इतना बड़ा आंदोलन खड़ा कर दिया था। वे अपने लेख में लिखते हैं, अरब सागर के तट से उठाए गए मुट्ठी भर नमक ने ऐतिहासिक असहयोग आंदोलन खड़ा कर दिया। दुनिया में बहुत सारे आंदोलन हुए हैं, भारत में भी स्वतंत्रता संग्राम में कई धाराएं थी, लेकिन गांधीवादी संघर्ष जिस जिस एक चीज़ में अनूठा है वह यह है कि इसकी वजह से ऐसे आंदोलनों में ज़बरदस्त जन हिस्सेदारी हुई है। प्रधानमंत्री मोदी ने न्यूयॉर्क टाइम्स में छपे अपने लेख में गांधी के बारे में और कई बातें कही हैं और उनकी तारीफ़ की है। समय की कमी से हम उसकी पूरी चर्चा नहीं कर रहे हैं, लेकिन अब जरा एक नज़र डालें कि समय समय पर बीजेपी के कुछ दूसरे नेताओं ने गांधी पर क्या कहा है। यहाँ भी समय की कमी के कारण हम सिर्फ दो एक उदाहरण ही देंगे। यह है नलिन कटील, कर्नाटक बीजेपी के प्रमुख हैं। इन्होंने गांधी के हत्यारे नाथूराम गोडसे को लेकर घनघोर आपत्तिजनक बातें कही थी। उन्होंने इसी साल मई में एक ट्वीट किया था। ये ट्वीट कन्नड़ भाषा में है।
इस ट्वीट का हिंदी अनुवाद कुछ इस तरह है। गोडसे ने एक को मारा, कसाब ने बहत्तर को और राजीव ने सत्रह हज़ार को। अब आप देखिए कौन सबसे ज़्यादा जालिम है। और यह है प्रज्ञा ठाकुर, भोपाल से बीजेपी की सांसद। ये मालेगांव बम ब्लास्ट में अभियुक्त भी हैं। इन्होंने कहा, नाथूराम गोडसे देशभक्त थे, हैं और रहेंगे। जो लोग उन्हें आतंकवादी कह रहे हैं उन्हें अपने गिरेबा में झांकना चाहिए। हालांकि बाद में प्रज्ञा ने इस पर अफसोस जताया, कहा कि ये उसके निजी विचार है और इस पर माफ़ी भी मांगी। और ये हैं अनंत हेगड़े, मोदी सरकार में मंत्री हैं। उन्होंने साध्वी प्रज्ञा के बयान को सही ठहराते हुए कहा, मैं खुश हूँ कि करीब सात दशक बाद आज की नई पीढ़ी इस मुद्दे पर चर्चा कर रही है और साध्वी प्रज्ञा को इस बारे में माफ़ी मांगने की कोई ज़रूरत नहीं है। गांधी के जन्म के 150 साल पूरे होने पर आज ये बातें जानना ज़रूरी इसलिए है कि आप ये समझ सकें कि सत्तारूढ़ दल के लोग गांधी के बारे में क्या विचार रखते हैं। ये तो सिर्फ बानगी भर है, लेकिन सवाल ये उठता है कि इस तरह की बातें ये करते ही क्यों हैं? क्यों एक विचारधारा विशेष के लोग, एक दर्शन विशेष के लोग गांधी के बारे में अपमानजनक बातें करते हैं और गांधी को खारिज या अप्रासंगिक साबित करने की कोशिश करते रहते हैं? लेकिन सच ये है कि गांधी प्रासंगिक थे, हैं और रहेंगे। आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, फॉलो करें, हमारे ट्विटर अकाउंट को फॉलो करें और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को। देखते रहें Satya Hindi dot com।
Satya Hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।